दोस्तों कहते हैं कि इतफाग बता कर नहीं होता यह तो बस हो जाते हैं क्योंकि इस दुनिया में कब क्या हो जाए किसी को क्या बता कोई नहीं जानता कि क्या हो जाए और ऐसी ही कुछ गटनाओं को हम कहते हैं इतफाग और कुछ गटनाओं हो जाती हैं भाई साब कैमरी में क और फिर हम लेकर आते हैं उसकी वीडियो और इसी तरह आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ को इंसिडेंस बताएंगे लेकर आए हैं जो कि लाखों में एक बार होते हैं तो खैर वीडियो को अंतग जरूर देखिए लेकिन आगे बढ़ने से पहले ने वीवर्स हर बार की तरह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथ में बेल को दबा करॉल की अप्शन पर भी क्लिक कीजिए दोस्तो इस पहली वीडियो में आप देख सकती हैं कि एक सफेद रंग की गाड़ी रोड पर खड़ी होती है और उसके पास फाइर बिरगेड की गाड़ी गुजरी होती है लेकिन तब भी अचानक पता ने क्यूं सफेद रंग की गाड़ी में लग जाती है आग फिर फायर वेगेड वहां रुपती है और उस गाड़ी की आग बचाती है ये तो शुकर है कि मौगे पर बचाने वाले मौजूद थे और गाड़ी बच गई बना कुछ कल़त हो सकता था इस बच्चे का कोइंसीडेंस देखिए कैसे ये बोटल को परफेक्ट तरीके से फिकता है और उसके बाद रियक्शन भी देखिए अब इस आदमी को देखे जो की उपर से चेयर को नीचे फिकता है लेकिन चेयर नीचे परफेक्ट टाइमिंग के साथ आती है और लैंड हो जाती है फिर क्या था ये आदमी हवा में जूमने लगता है ये लड़का शौट लगाकर बेस बैट को पीछे की तरफ फिकता है लेकिन उसका बैट पीछे आकर सीधा खड़ा हो जाता है ये देखकर बंदा पाकल हो जाता है यानि कि उसका रियक्शन देखिए इस वीड़ो में ये आदमी मोटरसाइकल पर काम कर रहा होता है लेकिन तबी पीछे से कुछ समान वो लेने के लिए मुड़ता है उसके पीछे दो बच्चे रोड क्रोस कर रहे होते है लेकिन तबी वहाँ पर गाड़ी अच्छानक से आ जाती है वे आदमी उन दोनों बच चेर से उटकर अंदर खाना खाने के लिए आती है जैसे ही मैला अंदर आती है उसे चेर पर पेड़ आगर गिर जाता है अगर वह मैला उसे चेर पर ही बैठी रहती तो उसका अन्तिम संसकार करना पड़ता है अब इस वीडियो में देखिए कैसे भ्यानक एक्सिडेंट होते होते बच जाता है दोस्तों अपने लगी इनसान तो बहुत देखे होंगे लेकिन क्या आपको लगी कार के बारे में पताए क्या आपने लगी कार देखी है अगर नहीं देखी तो इस सब वीडियो को देखिए यहाँ पर लड़की अपना जनल दिन सेलिबरेट कर रही होती है लेकिन तब ही उसके हाथ से उसका केक फिसल जाता है और उसके मूह से चीग निगल जाती है लेकिन तब ही वहाँ पर एक आदमी आता है और उसका केक गिनने से पहले ही बचा लेता है यहाँ पर ये न्यूस रिपोर्टर एक लड़के की तस्वीर टीवी पर दिखाता है और कहता है कि इस आथमी को पुलिस तलाज कर रही है अगर कोई इसको पकड़वाने में मदद करता है तो करोड़ रुपे इना में मिलेंगे लेकिन सरा रुकिए ये तस्वीर तो इस रिपोर्टर या एंकर की ही लगती है अरे एंकर भाईस आप बच के रहे हैं न कहीं पुलिस आपको ना जेल में डाल दे इस वीडियो में देखिए आपको जो भी फ्रेम में कार दिखाई दे रही है वैसो भी रड़ डलर की है दोस्तो शादी में ये रसम तो जरूर होती है कि जब लड़की अपना फूंका पीछे की तरव फेकती है और उस फूंके को अगर कोई लड़की पकड़ लेती है तो उसकी अगली शादी होती है और ऐसा ही से लड़की ने भी अपना फूंका पीछे की तरफ वेका लेकिन वे किसी दूसरे की हाथ में जाने की बजाया है वापस उसे लड़की के पास ही आ जाता है मतलब उसकी फिर से शादी होगी अब इस वीडियो में देखे यादमी गर में ही गॉल्फ गेलरा होता है और जब बॉल को हिट करता है और बाद में बॉल को डूने की कोशिश करता है लेकिन बॉल वापस आकर उसे जगा बरा जाती है जहांसे उसने हिट की थी ये भाई साब हैरान हो जाता है कि अब ये बोल यहां कैसे आ गई देखे कितनी पर्फेक्ट तरीके से उसने शॉट मारी थी इस वीडियो में देखे कैसे ये लड़की लास्ट सेकंड में बास केट की अंदर बोल को डाल कर पॉइंट हासिल कर लेती है दोस्टो कैसे हुई 0.00 सेकंड से हार देखिए और दोस्टो कुछ वीडियो अनलगी पीबल्स की भी है दोस्टो अपने इंसान तो स्मार्ट देखिये होंगे लेकिन क्या आपने कभी प्रिंटर भी स्मार्ट देखिया क्या दोस्टो रोड पर एक आदमी जा रहा था और कुदरती वहाँ पर दूसरी इंसान के कंडे पर वे टच कर देता यानि कि वैसे ही आप समझते हैं और जब वे पीछे मुड़कर देखता है तो एक बड़े हाथसे का शिकार होने से वे बच जाता है वो इनसान बचा गया दोस्टो बच्पन में ये लड़का एक प्लेन में बैठकर तस्वीर घिचवाता है लेकिन तभी 20 सालों बाद ये लड़का उसी प्लेन का में पाइलट बन जाता है यहां दो लड़के कुते से डर रहे थे लेकिन तभी एक लड़का गाड़ी से नीचे कूदने की कोशिश करता है लेकिन उस लड़के की लैंडिंग क्या लाजवाब होती है दोस्तो ये लड़का बॉल को बास्केट के अंदर डालने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन तभी बॉल बास्केट से टकरा कर दूसरे बास्केट के अंदर चली जाती है वे लड़का विर से दोबारा बॉल को बास्केट के अंदर डालता है लेकिन भी बॉल बास्केट से टकराकर दूसरी बास्केट के अंदर चली जाती है अब इसे आप टैलन्ट कहोगे या कुछ हो या आपकी मर्जी है लेकिन मेरी मर्जी यहां तक ही थी तो खैर दोस्तों आज किस वीडियों बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए ऐसे ही वीडियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो कुछ ज़ादा ही अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कीजिए वग्यार मिलने को और कमाल के वीडियो के साथ बाई बाई अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल को दबा कर और के अप्शन पर भी ज़रू क्लिक कीजिए